Hello everyone, this is Sudhir and welcome to our YouTube channel. Today we discuss class 12th complete map of Indian book. जो आपकी इंडियन जो बुक है उसको हम डिस्कस है वो करेंगे और बुक ये सेकंड है हमारी, जबकि जो फर्स्ट बुक है उसकी जो वीडियो है वो भी मैं आपके सामने काफ़ी जल्दी है वो लेके आऊँगा। यदि किसी बच्चे को इसकी जो पीडीएफ है वो चाहिए तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो डबल एट, जस्ट एक मिनट बेटा, double eight one eight double zero six seven double six पे आप मेरे को मैसेज कर सकते हो। ये जो पीडीएफ है वो मैं आपको व्हाट्सअप है वो कर दूंगा बेटा। चलिए, ये 2023 और 24 का जो सेशन है उसके लिए इम्पोर्टेंट है और कुछ एक जो कंसेप्ट है वो पिछली जो वीडियो है उसके मुकाबले कटे हुए हैं, तो ये लेटेस्ट होगा। और यदि आप इसको आप कर लेते हो तो आपके जो फाइव मार्क्स हैं वो नहीं कटेंगे, उसमें से एक भी जो नंबर है वो नहीं कटेगा यदि आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया और रिवीजन है वो कर लिया। उससे पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट है कि आप अपने साथ जो मैप है वो लेके बैठें, ताकि कोई भी जो कंसेप्ट आपको डाउट में लगे तो आप उसको दोबारा से देखें और अपने मैप के अंदर साथ के साथ फिल करते रहें। चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। ये है पहला मैप, चैप्टर फर्स्ट से आया है, हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी स्टेट और लोवेस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी स्टेट। तो सबसे ज़्यादा जो पॉपुलेशन जो डेंसिटी है वो आपकी है कहाँ पे? बिहार में। तो ये आप याद रख लेना कहाँ पे है, बिहार में है। और ये लोवेस्ट कहाँ पे है? ये है आपकी अरुणाचल प्रदेश में। ये कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश में है। तो देखिए ये रहा आपका बिहार, ये है आपका बिहार। आप मैप में साथ के साथ हैं वो फिल करते रहें। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बी एच बिहार, और ये है आपका अरुणाचल प्रदेश। आप मेरे को कमेंट करके ये बताएंगे कि बिहार के अंदर पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है और अरुणाचल प्रदेश के अंदर पॉपुलेशन डेंसिटी है वो कितनी है। ये दोनों जो चीज़ें हैं वो आप मेरे को बताएंगे बेटा कमेंट में। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं राइस के प्रोडक्शन की, मतलब जो लीडिंग जो प्रोड्यूसर जो स्टेट है उनके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले आता है राइस। राइस जो सबसे ज़्यादा है वो होता है आपका वेस्ट बंगाल में। कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल में। वीट की बात करूँ तो ये आपका है उत्तर प्रदेश में। कॉटन की बात करूँ तो ये आपका आता है गुजरात में। जूट की बात करूँ तो ये भी आपका कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल में है। टी की बात करूँ तो ये असम में है।
और शुगर केन की बात करूँ तो ये है उत्तर प्रदेश के अंदर। और कॉफ़ी की बात करूँ तो ये है आपका कर्नाटका में। ये कहाँ पे है? कर्नाटका में। चलिए तो सबसे पहले राइस को देखते हैं। ये रहा आपका वेस्ट बंगाल। ये कौन सा है? ये है आपका वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल। तो यहाँ पे राइस भी ज़्यादा होता है और क्या होता है ज़्यादा? जूट वेस्ट बंगाल में। उत्तर प्रदेश, ये रहा आपका उत्तर प्रदेश। इसके अंदर गेहूँ भी ज़्यादा होता है और शुगर केन है वो भी ज़्यादा आपको देखने को मिलता है। ये रहा आपका गुजरात, ये रहा आपका गुजरात, जहाँ पे कॉटन है वो सबसे ज़्यादा होती है। जूट की बात करूँ वेस्ट बंगाल हो गया है। वीट हम बात कर चुके हैं। टी असम, ये रहा आपका असम, ये है आपका असम। फिर बात शुगर केन मैं बता चुका हूँ। कॉफ़ी कर्नाटका, ये रहा आपका कर्नाटका। कर्नाटका के अंदर क्या है? कॉफ़ी है। गुजरात में क्या है? कॉटन है। गुजरात में कॉटन है। उत्तर प्रदेश की बात करूँ तो यहाँ पे आता है वीट, वीट और शुगर केन, दो चीज़ें हैं वो आपको देखने को मिलती हैं। असम के अंदर आपको देखने को मिलता है टी, और यहाँ पे वेस्ट बंगाल के अंदर आपको जूट और राइस, ये दो चीज़ें हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पे ये कंप्लीट है, वो हो गया है हमारा। चलिए अब आते हैं अगला चैप्टर नंबर जो सेवन है उससे बात करेंगे। तो आयरन और माइंस आते हैं। आयरन और जो माइंस है उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आता है मयूरभंज। तो सबसे पहले हमें इनका जो स्टेट है वो याद रखना है। मयूरभंज जो का जो स्टेट है वो है आपका कौन सा? उड़ीसा। ये आपका उड़ीसा। यहाँ तक पहले आप उनके जो स्टेट है वो लिख लीजिए। चलिए अगला आता है बैलाडीला। कौन सा आता है? बैलाडीला। ये जो बैलाडीला है ये आपका आता है छत्तीसगढ़ में। ये कहाँ पे आता है आपका? छत्तीसगढ़ में। रत्नागिरी आता है महाराष्ट्र में। और बेलारी जो आता है ये आता है कर्नाटक और, कर्नाटक और जो तमिलनाडु का जो बॉर्डर है उसके ऊपर, ठीक है ना, जो तमिलनाडु का जो बॉर्डर होता है उसके ऊपर है वो आता है भाई।
तमिलनाडु। बालाघाट ये आता है आपका मध्य प्रदेश में, ये मैग्नीज माइंस हैं। और शिमोगा ये आता है आपका कर्नाटका में। चलिए मैं भी इनको फिल कर देता हूँ। पहले हम बात करते हैं किसके बारे में, आयरन ओर की। आयरन ओर्स के बारे में बात करूँ तो सबसे पहले कौन सा है आपका, मयूरभंज। तो मयूरभंज है ये रहा यहाँ पे, ये आपका मयूरभंज, मैं एम लिख देता हूँ यहाँ पे। ये क्या है, मयूरभंज। बेलाडेला ये आता है आपका बेलाडेला, ये बिल्कुल यहाँ पे ये रहा, ये है बेलाडेला। तो बी एल लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, बेलाडेला। रत्नागिरी, रत्नागिरी आता है कहाँ पे, महाराष्ट्र में, ये रहा। आर जी लिख देता हूँ रत्नागिरी, कौन सा है, रत्नागिरी है। अब आपका बचा बेलारी, बेलारी है आपका कहाँ पे, वो बिल्कुल इनके बॉर्डर के ऊपर है। देखिए मैं आपको बता देता हूँ कहाँ पे है, वो है यहाँ पे, ये है आपका बेलारी, ये है आपका बेलारी। क्लियर हुआ। अब आते हैं हम बालाघाट पे। बालाघाट, बालाघाट में हम पेन चेंज कर लेते हैं बालाघाट के लिए। बालाघाट, बालाघाट है मध्य प्रदेश में, ये रहा आपका, यहाँ पे है बालाघाट। क्या है ये, बालाघाट है, ठीक है। अगला आता है शिमोगा, कौन सा आता है, शिमोगा। शिमोगा मैंने अभी अभी बताया कहाँ पे है, कर्नाटका के अंदर है। कर्नाटका में कहाँ पे, यहाँ पे है शिमोगा, ये है आपका शिमोगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट है वो ले सकते हैं आसानी से, आपको जो चीज़ें हैं वो समझ है वो आ जाएंगी बेटा। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। नेक्स्ट क्या आता है आपका, कॉपर माइंस और बॉक्साइड माइंस कि जो कॉपर जो माइंस है और जो बॉक्साइड माइंस है इनके बारे में डिस्कस वो करेंगे। सेम पिछले की तरह हम इनके जो स्टेट है वो लिख लेंगे, जैसे हजीराबाग और सिंहभूम, ये दोनों के दोनों हैं बेटा कहाँ पे, झारखंड में। ये दोनों के दोनों कहाँ पे हैं, झारखंड में है। खेतड़ी ये है आपका कहाँ पे, राजस्थान में। कटनी ये आपका मध्य प्रदेश में। बिलासपुर है छत्तीसगढ़ में, कहाँ पे है, छत्तीसगढ़ में। और कोरापुट है ये है आपका उड़ीसा के अंदर।
रेड पेन से मैं जो फिल कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ कॉपर माइंस, ठीक है ना, कॉपर माइंस है वो फिल है वो कर रहा हूँ। देखिए ऊपर की साइड में यहाँ पे निशान लगा देंगे तो ये तो है आपका हजीरा बाग, कौन सा है, हजीरा बाग है। और इसके नीचे निशान लगा देंगे थोड़ा सा इस साइड ये वाला, तो ये जो है वो आपका सिंहभूम, ये आपका क्या है, सिंहभूम है भाई। क्लियर यहाँ तक। खेतड़ी है राजस्थान में और ये है किसकी साइड, हरियाणा की साइड है, वो ये यहाँ पे है। ये है आपकी क्या, खेतड़ी। चलिए अब नेक्स्ट बात करते हैं बॉक्साइट माइंस की। जो बॉक्साइट है वो आती है कटनी, ये है मध्य प्रदेश में, ये रहा कटनी, कौन सी है, कटनी है। तो यहाँ से आप इसको नोट है वो कर सकते हो। अगली बात करूँ मैं यहाँ पे कौन सी आती है, बिलासपुर। बिलासपुर है छत्तीसगढ़ में, बिल्कुल बीच में ये रही आपकी बिलासपुर, ये आपकी बिलासपुर। कोरापुट, कोरापुट आता है आपका उड़ीसा के अंदर, ये यहाँ पे है, ये है कोरापुट। क्या ये कोरापुट है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या आता है आपका कोल माइंस और ऑयल रिफाइनरी। सेम उसी तरीके से हम डिस्कस करेंगे कि पहले इनका क्या देखेंगे, इनके स्टेट देखेंगे कि कौन-कौन से जो स्टेट हैं वहाँ पे आपको ये देखने को मिलते हैं। कोल माइंस झरिया और बोकारो, ये दोनों के दोनों हैं आपके कहाँ पे, झारखंड में। ये दोनों के दोनों कहाँ पे हैं, ये है दोनों के दोनों झारखंड के अंदर। रानीगंज ये है आपका वेस्ट बंगाल के अंदर। नवेली, नवेली है तमिलनाडु के अंदर। मथुरा की बात करूँगा ऑयल रिफाइनरी तो ये है उत्तर प्रदेश के अंदर। जामनगर की बात करूँ तो ये है गुजरात के अंदर। बैरोनी ये है बिहार के अंदर। चलिए मैं आपको कोल माइंस है वो फिल करते हैं अभी हम। तो ऊपर वेस्ट बंग सॉरी झारखंड की बात करूँ तो ये तीनों के तीनों सीक्वेंस के अंदर आते हैं। पहला आता है बोकारो, पहला आता है बोकारो, फिर आपका जो आता है वो आता है झरिया, और फिर यहाँ ही पे आता है रानीगंज। तो पहले आता है बोकारो, फिर आता है आपका झरिया और फिर आता है रानीगंज। ये तीन जो चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पे इकट्ठे ही देखने को मिलती हैं। चौथा आता है आपका नवेली, जो मैंने अभी अभी जो नवेली है वो बताया था कहाँ पे है, तमिलनाडु में। ये आपका नवेली।
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, कौन सा आता है आपका ऑयल रिफाइनरी। मथुरा। मथुरा कहाँ पे है? मथुरा है आपका कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में। अभी अभी मैंने आपको यहाँ पे लिखवाया था, ठीक है ना। और देखो उत्तर प्रदेश में जो मथुरा है वो आपका ये रहा, ये है मथुरा, ठीक है ना। बिहार के अंदर बैरोनी, ये यहाँ पे है बैरोनी। फिर बात करते हैं जामनगर की। जामनगर कहाँ पे है? यह है गुजरात में, और जामनगर है वो है यहाँ पे, ये रहा, ये आपका हो गया जामनगर, ठीक है। ये थे आपके जो मैंने अभी अभी आपको क्या बताया है, ऑयल रिफाइनरी बताई है। चलिए सी पोर्ट की बात करते हैं। अब आते हैं सी पोर्ट। तो सी पोर्ट कौन कौन से हैं उनकी बात करते हैं। चलिए स्टार्ट करें। पहले आता है कांडला पोर्ट। तो लोकेशन है वो साथ के साथ फिल करते रहेंगे। तो मैं इनका जो फर्स्ट अक्षर है वो लिखता रहूँगा, कांडला पोर्ट। तो जो कांडला जो पोर्ट है वो ये है यहाँ पे आपका कांडला। दूसरा आता है मुंबई पोर्ट। ये सभी को पता होगा, ये रहा आपका मुंबई पोर्ट। ये कौन सा है? ये मुंबई पोर्ट है। और जस्ट इसके नीचे ये है नेहरू पोर्ट। कौन सा है? नेहरू पोर्ट है। गोवा, गोवा के अंदर हम मार्मा गोवा, ये कौन सा है? मार्मा गोवा, एम टी मार्मा गोवा हो गया। न्यू मैंगलोर, न्यू मैंगलोर है कर्नाटका में, वो ये यहाँ पे है, ये है कर्नाटका के अंदर न्यू मैंगलोर। कौन सा हो गया? न्यू मैंगलोर हो गया। फिर आपका आता है केरल के अंदर कोच्चि, ये कौन सा है? कोच्चि है। और बिल्कुल यहाँ पे साउथ के अंदर आता है तुत्तीकोरिन। कौन सा आता है? तुत्तीकोरिन आता है। और जस्ट ऊपर की साइड में ये है आपका चेन्नई पोर्ट। कौन सा आता है? चेन्नई पोर्ट आता है। आंध्र प्रदेश के अंदर ऊपर की साइड में यहाँ पे आता है विशाखापट्टनम। कौन सा है? विशाखापट्टनम। फिर अगला आता है पारादीप। पारादीप है, ये कहाँ पे है? ये है आपका उड़ीसा के अंदर, ये है आपका पारादीप, ठीक है ना। ये कौन सा है? ये है पारादीप और ये है विशाखापट्टनम। क्लियर हो गया सभी को? एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट है वो ले सकते हैं और फिर आगे करते हैं। कोलकाता पोर्ट, कोलकाता पोर्ट है वेस्ट बंगाल में, ये रहा यहाँ, ये तो है कोलकाता पोर्ट और इसके जस्ट नीचे ये है हल्दिया पोर्ट। कौन सा पोर्ट है? हल्दिया पोर्ट है। अब लास्ट टॉपिक आता है आपका एयरपोर्ट। अब हम बात करेंगे एयरपोर्ट के बारे में कि भाई हम एयरपोर्ट को भी डिस्कस है वो करते हैं।
तो सबसे पहले आता है अहमदाबाद। अहमदाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, तो ये रहा अहमदाबाद। यहाँ पे है सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट। दूसरा आता है मुंबई, ये यहाँ पे है मुंबई। मुंबई के अंदर कौन सा है? छत्रपति शिवाजी, ठीक है ना, छत्रपति शिवाजी। बेंगलोर, ये ये यहाँ पे है बेंगलोर। चेन्नई, चेन्नई के अंदर है मीनापक्कम, ये बेंगलोर था। चेन्नई के अंदर है मीनापक्कम, कौन सा है? मीनापक्कम। कोलकाता, ये रहा आपका कोलकाता। कोलकाता के अंदर है नेताजी सुभाष चंद्र बोस। कौन सा है कोलकाता के अंदर? नेताजी सुभाष चंद्र बोस। गुवाहाटी, ये रहा एकमात्र गुवाहाटी, बिरसा मुंडा, ये है आपका गुवाहाटी। कौन सा है? बिरसा मुंडा, ठीक। दिल्ली, ये रहा दिल्ली आपका। दिल्ली के अंदर है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। हैदराबाद, कहाँ पे है हैदराबाद? हैदराबाद है आपका ये यहाँ पे, यहाँ पे है राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। कौन सा है? राजीव गांधी इंटरनेशनल, सॉरी हैदराबाद यहाँ पे नहीं है, ये जस्ट एक मिनट बेटा, हैदराबाद है ये जस्ट ऊपर, ये रहा, यहाँ पे हैदराबाद। और हैदराबाद के अंदर कौन सा है? हैदराबाद के अंदर है आपका राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। आगे बात करूँ अमृतसर, बच गया आपका अमृतसर है पंजाब के अंदर, ये रहा, ये रहा। यहाँ पे है राजा साहंसी एयरपोर्ट, राजा साहंसी एयरपोर्ट है यहाँ पे अमृतसर के अंदर। त्रिवेंद्रपुरम, त्रिवेंद्रपुरम ये है केरला के अंदर। ये क्या है? ये है आपका केरला के अंदर। तो यहाँ पे इंडिया का जो मैप है वो कंप्लीट हुआ। इसके अलावा आपसे कोई भी जो एक्स्ट्रा चीज़ है वो पूछी नहीं जाएगी। फिर भी यदि किसी बच्चे को कोई डाउट है तो वो आप मुझे कमेंट करके बता देना, मैं दोबारा से समझाने की कोशिश है वो करूँगा। फिर भी यदि किसी को फिर भी प्रॉब्लम रहती है तो मैं दोबारा से जो क्लास है वो लेकर आपको समझाने की कोशिश है वो करूँगा। और इसका हम जो प्रैक्टिस सेट है वो भी लेके आएंगे, और कम से कम तीन सेशन होंगे और एक सेशन के अंदर हम पांच मैप को डिस्कस है वो करेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आया होगा। फिर भी यदि कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। जब तक के लिए thank you and thank you very much बेटा।